आज हम लोग देखेंगे कि अपनी website के DOWNTIME को हम लोग कैसे कम से कम कर सकते हैं। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani और website DOWNTIME इज जब भी, भी आपकी website को एक्सेस नहीं किया जा सकता है तो फिर हम उसे website DOWNTIME कहते हैं। ये क्यों होता है? ये सर्वर ओवरलोड होने की वजह से हो सकता है, किसी ने आपकी website पे डीडॉस अटैक कर दिया उसकी वजह से हो सकता है, कभी कभार बैड नेबर्स रहते हैं शेयर्ड होस्टिंग में, वो भी एक रीज़न है, प्लगइन एंड थीम प्रॉब्लम हो सकती है, या फिर होस्टिंग में ही प्रॉब्लम हो सकती है, उसके हार्डवेयर इश्यूज हो सकते हैं। तो अब इसको प्रिवेंट कैसे किया जाए, तो हमें सबसे पहले ट्रैक करना है कि हमारी website कितने टाइम के लिए डाउन गई है। इसके लिए हम लोग uptime रोबोट का यूज़ कर सकते हैं। मैं खुद इस website का यूज़ करता हूँ, इसके फ्री प्लान भी है, पेड प्लान भी है। तो आप लोग फ्री प्लान यूज़ करके देख सकते हैं कि आपकी website कितने टाइम के लिए डाउन गई थी। सो, अब हमें पता चल गया कि हमारी website डाउन जा रही है, तो अब हम लोग इसको मिनिमाइज कैसे करें। जो सबसे पहला और मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है एक अच्छी hosting service का यूज़ करना। And that's where our today's video sponsors come into play, Hostinger. Hostinger एक affordable hosting service है जिसका UPTIME काफ़ी अच्छा रहा है मेरे एक्सपीरियंस में। ये affordable भी है, बिगनर्स के लिए काफ़ी अच्छा है, डेली बैकअप्स आप लोगों को मिल जाते हैं और काफ़ी ईजी टू यूज़ इनकी सर्विस है। अगर आप लोग इंटरेस्टेड है तो नीचे आप लोगों को मेरा लिंक मिल जाएगा, साथ ही साथ मेरा डिस्काउंट कूपन कोड भी मिल जाएगा और आप लोगों को एक्स्ट्रा सेवन परसेंट डिस्काउंट के साथ अगर आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेस करेंगे तो आप लोगों को मेरे ट्रेनिंग प्रोग्राम में फ्री एंट्री भी मिल जाएगी, जो आप लोगों को सिखाता है कि Hostinger को कैसे यूज करना है। और अगर आप लोग इस सर्विस से सेटिस्फाइड नहीं हो, अगर आप लोगों को वो होस्टिंग नहीं समझ में आ रही है, तो आप लोग थर्टी डेज के अंदर अपना रिफंड क्लेम कर सकते हो। सो, एक अच्छी होस्ट का होना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर वो होस्ट आपके मैनेज नहीं कर पा रहा है, अगर उसकी होस्टिंग में खुद कुछ हार्डवेयर डेफिशिएंसीज हैं, कुछ हार्डवेयर परफॉर्मेंस इश्यूज हैं, तो फिर आप लोगों को DOWNTIME ज़्यादा देखने को मिलेगा। सेकंड है एक अच्छे कैशे सिस्टम का यूज़ करना। तो आप लोग अगर वर्डप्रेस में हो तो W three total cache use कर सकते हो। कभी कभार होस्टिंग प्रोवाइडर्स भी आप लोगों को कैशे प्रोवाइड कर देते हैं, तो आप लोगों को अच्छे कैशे सिस्टम का यूज़ करना चाहिए ताकि आपकी website पे कम से कम लोड पड़े। अगर आपकी website पे कम लोड पड़ेगा तो आपका DOWNTIME भी कम होगा। सेकंड पॉइंट है एक लाइट वेट थीम का यूज करना। अगर आप लाइट वेट थीम का यूज करोगे तो आपकी जो website है वो ज़्यादा जल्दी लोड होगी और साथ ही साथ वो रिसोर्सेज भी कम कंज्यूम करेगी। मान लो मेरी website पे 50 रियल टाइम यूजर्स आए हैं, उसमें से 30 यूजर्स ने एक साथ रिफ्रेश किया। अब मेरी website लोड हो रही है 10 सेकंड में, तो 10 सेकंड तक वो रिसोर्सेज सारी यूज़ करेंगे, वो तीस तीस यूजर्स सारी रिसोर्सेज को यूज़ करेंगे एंड इस वजह से मेरी website डाउन जा सकती है। वहीं पर ही मेरी website का लोड टाइम है एक सेकंड, तो फिर जो वो यूजर्स रिसोर्सेज यूज़ कर रहा है वो एक सेकंड में ही फ्री हो जाएगी। इसका मतलब मेरी website के सर्वर पर लोड कम आएगा और मेरी website पे DOWNTIME भी कम होगा। तो एक लाइट वेट थीम का यूज़ करना, एक कैशे प्लगइन का यूज़ करना और उसकी स्पीड अच्छा रखना काफ़ी इंपैक्ट करता है आपकी website के UPTIME होने पर। Next point is to increase security. अगर आपकी website पे कोई डीडॉस अटैक कर रहा है तो आप लोगों को उसे ब्लॉक कर देना चाहिए। उसके लिए अगर आप लोग वर्डप्रेस यूज़ कर रहे हो तो कुछ प्लगइन्स का यूज़ कर सकते हो आई थीम सिक्योरिटी प्रो करके एक अच्छा प्लगइन आता है जो कि फ्री है। Next point is to backup your site regularly. I always say this in my hosting videos कि यार बैकअप बहुत इंपॉर्टेंट है, it is the most important thing in hosting. अगर आपकी होस्टिंग पे वायरस आ जाए, अगर कोई अटैक कर दे, अगर किसी भी टाइप का मैलवेयर उसमें इंजेक्ट हो जाए, तो आप पिछले वर्जन पे जा करके उसको ऑटोमेटिकली हटा सकते हो। तो बैकअप लेना बहुत ज़रूरी है। साथ ही साथ बैकअप को उस टाइम पे शेड्यूल करो जिस टाइम पे कम से कम यूजर्स रहते हो। उस टाइम पे मत शेड्यूल करो जब आपके website पे सौ रियल टाइम यूजर्स आ रहे हो। उसको जैसे मान लो कि रात में कम आते हैं तो रात को तीन बजे का उसका टाइम रख के रखो कि तीन बजे वो मेरा बैकअप ले। तो schedule at the right time for your backups. Next point is to use C D N. C D N means content delivery network. मतलब आप लोगों ने अपने जो website के पार्ट्स हैं, इमेजेस हैं, कुछ सी एस एस फाइल है, वो दुनिया भर के अलग-अलग सर्वर्स में रख दिए हैं। तो जो इंडिया से जो एक्सेस कर रहा है उसे वो इंडिया के सर्वर से जाके उठा लेगा, जो यूरोप से एक्सेस कर रहा है वो यूरोप से जाके उसे उठा लेगा। तो इसका मतलब होता है सी डी एन। इसके वजह से क्या होता है, जो आपका जो मेन सर्वर है उस पर कम लोड पड़ता है। तो ये उन लोगों के लिए काफ़ी बेनिफिशियल है जिनकी TRAFFIC पूरी दुनिया से आ रही है। मान लो मेरा जो मेन सर्वर है वो है इंडिया में, मेरी website आ, मेरी TRAFFIC आ रही है यूएसए से भी, तो यूएसए से वो हर एक फाइल मेरे मेन सर्वर से उठा रहा है जो कि इंडिया में है। मैं कह रहा हूँ यार जो तो भारी भारी फाइल्स है, जो इमेजेस हैं, जो सी एस एस फाइल्स है, वो तो यूएसए से ही ले ले। उसकी वजह से क्या होगा, उस वजह से मेरे मेन सर्वर पे लोड कम पड़ेगा। तो इसके लिए आप लोग फ्री सी डी एन का भी यूज़ कर सकते हो, जैसे कि क्लाउडफ्लेयर हो गया। कुछ पेड सी डी एन के भी ऑप्शन है, इसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा कि पेड सी डी एन में क्या क्या ऑप्शन है, कौन कौन से अच्छे हैं, पूरे टेस्ट रिजल्ट करके हम लोग डिटेल्ड एनालिसिस उसका कर लेंगे। अगला पॉइंट है कि नल्ड थीम्स और प्लगइन्स को हमें यूज़ नहीं करना चाहिए। इसके लिए अगेन मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया, वो आप लोगों को आई बटन पे मिल जाएगा कि नल्ड थीम्स को क्यों नहीं यूज़ करना चाहिए। मेजरली इसलिए नहीं यूज़ करना चाहिए क्योंकि उसमें वायरसेस हो सकते हैं, मैलवेयर्स हो सकते हैं, जो कि आपके सर्वर्स के रिसोर्सेज को ज़्यादा कंज्यूम करेंगे, जिसकी वजह से आपका DOWNTIME बढ़ सकता है। नेक्स्ट पॉइंट इज कि हमें हमेशा हमारी website को अपडेटेड रखना चाहिए। अगर आप लोग वर्डप्रेस यूज़ कर रहे हो तो जो उसमें थीम्स है, प्लगइन्स है, वो हमेशा अप टू डेट होनी चाहिए, क्योंकि कभी-कभार कुछ थीम और प्लगइन में भी प्रॉब्लम होती है कि वो ज़्यादा रिसोर्सेज कंज्यूम करने लग जाता है, तो डेवलपर्स यूजुअली उसके पैच रिलीज करते रहते हैं, तो हमें हमेशा उसे कॉन्स्टेंटली अपडेट करते रहना चाहिए। और अगर अभी भी आप लोगों का पुअर अप टाइम आ रहा है, DOWNTIME ज़्यादा आ रहा है, तो सबसे पहले तो ये देखो कि आप लोग कितने रिसोर्सेज कंज्यूम कर रहे हो। अगर आप लोग ज़्यादा रिसोर्सेज नहीं कंज्यूम कर रहे हो तो फिर अपने होस्टिंग प्रोवाइडर को ये चीज़ बताओ कि यार मैं इतनी रिसोर्सेज नहीं कंज्यूम कर रहा हूँ, मेरे इतने व्यूज़ नहीं आ रहे, फिर भी मेरी website का इतना DOWNTIME जा रहा है। तो या तो वो आप लोगों को दूसरे सर्वर पर शिफ्ट कर देंगे या फिर आप लोग अपनी होस्टिंग प्रोवाइडर को चेंज कर लो। वैसे यूजुअली अगर आप लोग उनको बोलोगे कि आप लोग मुझे किसी दूसरे सर्वर पे शिफ्ट करो, कोई बैड नेबर्स की वजह से मेरी शेयर्ड होस्टिंग में प्रॉब्लम आ रही है, मेरी website डाउन जा रही है, तो वो यूजुअली चेंज कर देते हैं। सो इन तरीकों से आप लोग अपनी website का DOWNTIME कम से कम कर सकते हो। यूजुअली 99.9% आप लोगों को UPTIME मिलना चाहिए, 99% तो मिलना ही चाहिए। अगर आप लोगों का UPTIME नीचे जा रहा है, 97 जा रहा है, 95% जा रहा है, तो डेफिनेटली अपने शेयर्ड होस्टिंग से कांटेक्ट करें, अपने होस्टिंग प्रोवाइडर से कांटेक्ट करें एंड उनकी हेल्प लें इस चीज़ को रिजॉल्व करने के लिए।
So that will be all for this one. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा and I will see you guys in the next one. Good bye.